नमस्कार, जय हिंद to all of you. मैं आप सभी का स्वागत करना चाहता हूं जुडिशरी वाला के इस प्लेटफॉर्म पर। आज हम लोग fundamental right से जुड़े एक इंपॉर्टेंट लेटेस्ट डेवलपमेंट की चर्चा करने वाले हैं। वो डेवलपमेंट निकला कहां से है? वो डेवलपमेंट निकला है बेटा भारत की supreme court से। और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि जो आपको पढ़ाने वाला हूं उसे आइसोलेशन में ना पढ़ाऊं, अपितु कुछ लेटेस्ट जजमेंट से जोड़कर पढ़ाऊं, सीआरपीसी से जोड़कर पढ़ाऊं, संविधान के जो दूसरे fundamental right हैं उससे उसके इंटरकनेक्शन को स्टैब्लिश करके पढ़ाऊं, क्योंकि यदि एग्जामिनेशन में इससे जुड़ा सवाल जो पढ़ाने वाला हूं आ जाए तो आप एक बेहतर और एक अलग आंसर लिख पाए दूसरे एस्पिरेंट से। तो चलिए बिना आपके समय को गंवाए मैं आपको लेकर चलना चाहता हूं आज के सेशन में। मेरी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मैंने आपके लिए क्या लिखा। supreme court ने कहा right to defend oneself और fundamental right. ठीक है, इसका क्या मतलब है? मतलब पहले नहीं था ये रिकॉग्निशन, पहले ये सैंक्टिटी नहीं मिली थी right to defend oneself की। आप कहेंगे सर मिली तो थी, इंप्लिसिट तो थी। अरे वो छोड़ दीजिए, supreme court ने एक्सप्लिसिट रूप में बेटा, अभी उस जजमेंट की भी चर्चा करूंगा, कहा है कि जो right to defend oneself का मुद्दा है कि मैं खुद का प्रतिनिधित्व कर सकूं, मेरे बिहाफ पर मेरा लॉयर मेरा प्रतिनिधित्व कर सके कोर्ट ऑफ लॉ में, और ये मेरा मौलिक अधिकार होगा। ठीक है, तो supreme court की टिप्पणी है। आने वाले 10 से 12 मिनट supreme court के इर्द गिर्द घूमेंगे। तो चलिए पहले ये समझ लेते हैं हमारे डिस्कशन का स्ट्रक्चर क्या रहेगा। सबसे पहले हम लोग जो supreme court की टिप्पणी है, ऑब्जर्वेशन है, उस केस लॉ को समझने की कोशिश करेंगे। उसके फैक्ट्स में नहीं जाएंगे, केवल ऑब्जर्वेशन को समझेंगे। 2024 का बिल्कुल लीडिंग केस है। ठीक है, उसके बाद आर्टिकल 21 में जो नए fundamental rights ऐड हुए हैं, चूंकि प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं और मेरी चर्चा भी इसी के इर्द गिर्द रहेगी, तो 2 से 4 मिनट में यह भी कोशिश रहेगी कि उन तमाम fundamental rights का एक क्विक रिवीजन कर लें। ठीक है, अवलोकन कर लें कि यदि प्रीलिम्स से मिल जाए तो हमें याद रहे कि एपी सर ने पढ़ाया है। तीसरा विषय है 2010 का एक केस है AS Mohammad Rafi versus state of Karnataka. ठीक है, तो डायरेक्टली जुड़ा है हमारे टॉपिक से, तो इसका रेफरेंस भी लेंगे और अंत में सीआरपीसी के कुछ जजमेंट और उसके कुछ प्रोविजंस की चर्चा करेंगे। ठीक है, तो आने वाले 10 से 15 मिनट इन्हीं बिंदुओं के इर्द गिर्द रहेंगे। अच्छा ठीक है, तो मैं जो मेरा सेशन है उसकी शुरुआत में 1.5 मिनट की कहानी के साथ करना चाहता हूं। आप एक तस्वीर देख रहे हैं। बेसिकली आज का जो डिस्कशन है ये supreme court ने इस कहानी के माध्यम से 2010 में समझाने की कोशिश की थी। कहानी का बेटा नाम क्या था? कहानी का नाम था to kill a mockingbird. ये एक उपन्यास थी। उपन्यास किसकी थी? ये उपन्यास थी हार्पर ली की। इसका पब्लिकेशन 1960 में हुआ था और बेसिकली इस कहानी का जो हीरो है वो एक काल्पनिक पात्र है, लेकिन हीरो तो हीरो होता है। उस हीरो का नाम था लॉयर एटिकस फिंच। ठीक है, अब ये जो काल्पनिक पात्र है मैं इनको क्यों हीरो कर रहा हूं, एक मिनट मुझे ध्यान से समझिएगा। इस कहानी में एटिकस फिंच एक ऐसा लॉयर है जो एक काले आदमी का प्रतिनिधित्व करता है कोर्ट ऑफ लॉ में। काला गोरा क्यों बोल रहा हूं भाई? अमेरिका में बड़ी लंबी लड़ाई चली काले गोरे की।
तो एटिकस फिंच ने जिस व्यक्ति का प्रतिनिधित्व किया, रिप्रेजेंटेशन किया, उसके ऊपर आरोप था कि उसने एक व्हाइट महिला के साथ रेप किया। रेप तो वैसे भी ब्रूटल है, लेकिन उस जमाने में ब्लैक व्यक्ति व्हाइट वीमेन के साथ यदि रेप करे तो माना जाता था स्टेट के खिलाफ ये बहुत बड़ा अपराध है। एटिकस फिंच ने कहा कि ठीक है, मैं आपका केस लड़ूंगा। ब्लैक जो व्यक्ति था उसका रिप्रेजेंटेशन किया, इन्हें बड़ी धमकियां मिली, तुम्हें मारेंगे, तुम्हारे परिवार को मारेंगे, तुम्हें कम्युनिटी से अलग कर देंगे। लेकिन एटिकस फिंच ने कहा नहीं, मेरा प्रोफेशनल एथिक्स मुझे क्या सिखाता है कि मैं अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट कर रहा हूं इररिस्पेक्टिव ऑफ कंसिडरेशन कि समाज मेरे बारे में क्या सोचता है। हालांकि इस कहानी में एटिकस फिंच हार जाते हैं, जो ब्लैक मैन है उसे सजा मिलती है, मृत्युदंड मिलता है, क्योंकि कहानी कहती है कि जो ज्यूरी था वो पक्षपाती था, वो काले लोगों को पसंद नहीं करता था। लेकिन इस कहानी का जो मुख्य पात्र था एटिकस फिंच, उससे प्रभावित होकर, उसकी कहानी से प्रभावित होकर, although it was fictional, America में, यूनाइटेड स्टेट में बड़ी संख्या में जो युवा थे उन्होंने लीगल प्रोफेशन को ऑप्ट किया कि हम लॉयर बनेंगे। लॉयर का धर्म है बिना ये सोचे कि लोग उसके बारे में क्या सोचेंगे, अपने क्लाइंट को डिफेंड करना। और क्लाइंट और विक्टिम जो होता है, मतलब विक्टिम और एक्यूज्ड, यही दो पार्टी होते हैं, उनका भी बेटा ये राइट है, as a matter of their right, वो अपने लॉयर को एंगेज कर सकते हैं। ये कहानी मैंने इसलिए बताई क्योंकि जस्टिस मार्कंडेय काटजू ने 2010 में इस कहानी का जिक्र किया। चलिए, आपको आपके प्रोफेशन से जोड़ते हुए मैं जिस केस लॉ में लेकर चलता हूं उस केस लॉ का नाम है Rupashree HR versus state of Karnataka. जरूर आपको याद रखना चाहिए बेटा, 2024, ठीक है, मैंने कहा लीडिंग है। तो चलिए भाई शुरू हो जाइए। 12 फरवरी 2024 का वो दिन था जब भारत की supreme court ने आर्टिकल 21 को, या मैं पार्ट 3 कहूं तो ज्यादा अच्छा होगा, ठीक है, पार्ट 3 को वाइडेस्ट एम्पलीट्यूड पर इंटरप्रेट करते हुए कहा कि right to defend oneself का जो मुद्दा है वो अब से fundamental right माना जाएगा। ठीक है, तो यह विषय पार्ट 3 से जुड़ा है, fundamental right से जुड़ा है। तो मैं पहले अपनी पीपीटी को पढ़ता हूं। supreme court का जो जजमेंट था उसी से ये जो शब्द हैं वहां से एक्सपोर्ट किए गए हैं, पहले पढ़ता हूं, फिर इस पर बेटा 7 से 8 मिनट चर्चा करूंगा। तो बेसिकली रिसेंटली मैंने आपको तारीख बता दी 12 तारीख की, the Supreme Court observe that right to defend oneself is a fundamental right. ठीक है, अब से right to defend oneself का जो मुद्दा है वो fundamental right माना जाएगा। Under the Constitution of India and no resolution could be passed by bar association to forbid other members of the bar to appear on behalf of the petitioner who appeared in person to defend its case. अब आप समझिएगा supreme court ने क्या कहा। supreme court ने कहा कि right to defend oneself एक fundamental right है, लेकिन कौन सा fundamental right है? बहुत सारे fundamental right हैं। तो बेसिकली आपको पता होगा आजादी के बाद supreme court ने जो जुडिशियल एक्टिविज्म किया, बहुत सारे fundamental rights को आर्टिकल 21 में जोड़ा। 14 से ज्यादा fundamental right बेटा जो एक्सप्लिसिटली आर्टिकल 21 या पार्ट 3 का पार्ट नहीं थे, ठीक है, उसे supreme court ने अपनी जुडिशियल एक्टिविज्म से आर्टिकल 21 में जोड़ दिया। वही जुडिशियल एक्टिविज्म जिसकी चर्चा हम लोग आर्टिकल 32 में करते आए हैं, और जब नीति फाउंडेशनल बैच आएगा तो बड़े कॉम्प्रेहेंसिव मैनर में जुडिशियल एक्टिविज्म और जुडिशियल रिस्ट्रेंट की थ्योरी को पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये जो right to defend oneself का मुद्दा है ये आर्टिकल 21 से जुड़ा है, लेकिन एक और आर्टिकल है आर्टिकल 19 जो इस राइट से जुड़ा है। आर्टिकल 19 कैसे जुड़ा है? Article 19 freedom of speech and expression की बात करता है, ठीक है। तो ये जो right to defend oneself का मुद्दा है ये भी तो हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच से जुड़ा है, ये भी तो हमारे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन से जुड़ा है कि मैं अपने पक्ष में क्या कहना चाहता हूं, मेरा वकील क्या कहेगा, ठीक है। और वैसे भी मेनका गांधी का जो केस है, जिसे हम लोग केस लॉ वाली सीरीज में पढ़ेंगे, Maneka Gandhi versus Union of India 1978, Maneka Gandhi में supreme court ने कह दिया गोल्डन ट्रायंगल के रूप में कि आर्टिकल 21, आर्टिकल 14 और आर्टिकल 19 ये तो तीनों जुड़े हैं, ठीक है। वैसे तो सारे fundamental right जुड़े हैं, लेकिन स्पेशली ये जो तीनों fundamental right है, तो मैं 21 की बात करूंगा आप 19 समझना, मैं 19 की बात करूंगा 14 समझना, ठीक है। तो ये विषय आर्टिकल 21 और आर्टिकल 19 से डायरेक्टली जुड़ा है। अब आपको ध्यान देना है जो लास्ट की तीन लाइन है उसमें बेटा कोर्ट ने क्या कहा, कोर्ट ने जो बार काउंसिल्स होती हैं, जैसे डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल है, स्टेट बार काउंसिल है, उन्हें भी फॉरबिड कर दिया, उन्हें भी रोक दिया कि आप भविष्य में इस तरह के रेजोल्यूशन पास नहीं करेंगी जहां पर आप अपने मेंबर्स जो वकील हैं उन्हें आप प्रोहिबिट कर रहे हैं, उन्हें आप रोक रहे हैं कि आप किसी अमुक व्यक्ति या किसी क्लास ऑफ पीपुल या किसी संस्थान का केस नहीं लड़ेंगे। आप कहेंगे गुरुजी ऐसा क्यों होता है? अरे बहुत बार होता है। ऐसा तब होता है जब पुलिस और वकील भिड़ जाते हैं। भिड़ना मतलब भिड़ंत, क्लैश, लड़ाई, पिटाई, तो दोनों तरफ से एफआईआर होती है। अब पुलिस के तरफ से जो एफआईआर होगी वकीलों के खिलाफ, तो पुलिस का मुकदमा कौन लड़ेगा? बार काउंसिल रिजोल्यूशन पास कर देती है, चूंकि ये लड़ाई पुलिस और वकीलों की है इसलिए पुलिस का प्रतिनिधित्व नहीं किया जाएगा। अब आप बताओ बेटा, कोर्ट का प्रोसीजर, लॉ का जो सब्सटेंस है, ये सारा विषय तो एक लॉयर ही जानता है। और जो रेप की घटनाएं होती हैं, जो ब्रूटल मर्डर्स होते हैं, जो टेररिज्म से जुड़ी घटना होती है, वहां पर भी यह सुनने में आता है कि बार काउंसिल क्या करती है, एक रिजोल्यूशन पास कर देती है कि उस व्यक्ति का केस कोई नहीं लड़ेगा, ठीक है। तो supreme court ऑफ इंडिया ने अभी 12 तारीख को कहा कि देखो भाई ये गलत है और ये नहीं होना चाहिए, और सारी बार काउंसिल, चूंकि supreme court ने कहा है तो सारी बार काउंसिल को अब से इस तरीके के रिजोल्यूशन से बचना होगा, ठीक है। अब ये जो मुद्दा है ये चूंकि 2024 का है, लेकिन मैंने आपसे कहा एक और केस है, उस केस का नाम है AS ठीक है, ये 2010 का केस है वर्सेस कर्नाटका। ठीक है, मैं आशा करूंगा आप पढ़ पा रहे हैं, यदि मैं इसे हटा देता हूं, ठीक है, आपको आसानी होगी। एएस रफी वर्सेस कर्नाटका, ये 2010 का जजमेंट है और जो जस्टिस थे उनका नाम था ऑनरेबल जस्टिस मार्कंडे काटजू। जो मैंने अभी आपको कहानी सुनाई वो 2010 की है। मार्कंडे काटजू ने बार काउंसिल के इस तरह के रिजॉल्यूशन को बेटा इलीगल माना। उन्होंने कहा बार काउंसिल का काम है वकीलों की एक्टिविटीज को गवर्न करना, रेगुलेट करना। बार काउंसिल का काम यह नहीं है कि इस तरीके के जो रिजॉल्यूशन है उसे आगे बढ़ाना। और supreme court की नजर में मार्कंडे काटजू के ये शब्द हैं 2010 में, उन्होंने कहा इस तरीके के जो रिजॉल्यूशन है वो इलीगल है और जो बार का जो प्रोफेशनल एथिक्स का मुद्दा है ये उसके भी खिलाफ है। प्रोफेशनल एथिक्स हम आप पढ़ते हैं भाई, जब एलएलबी करते हैं तो प्रोफेशनल एथिक्स का एक पेपर पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैं आपको आगे लेकर चलता हूं, अभी इस एस MD Rafi वाले केस पर वापस आएंगे। तो 2024 वाले केस में supreme court ने क्या कहा? Supreme Court, the writ petition was filed against the resolution of Mysore Bar Association, जो 2019 का एक रिजोल्यूशन था, ठीक है, which resolved that no member of the association would file a vakalatnama on behalf of the present petitioner। तो जो petitioner supreme court को अप्रोच करता है उसके लिए 2019 में मैसूर बार एसोसिएशन ने एक रिजोल्यूशन पास किया था कि उसके लिए कोई वकील कोर्ट में खड़ा नहीं होगा, और वकील नहीं होते खड़े जब बार काउंसिल इस तरीके के रिजोल्यूशन को आगे बढ़ाता है। तो जो 2024 वाला अपना जजमेंट है, supreme court ने क्या कहा? The resolution has been quashed by the Supreme Court, ठीक है। तो ये था 2024 का ऑब्जर्वेशन जो supreme court ने कहा। अब मैं वापस आपको लेकर चलना चाहता हूं इस केस पर, AS Mohammed Rafi versus state of Tamil Nadu, ठीक है। तमिलनाडु लिखना, कर्नाटका मत लिखना, ठीक। तमिलनाडु 2010 का जजमेंट, मार्कंडे काटजू साहब ही जज थे। मार्कंडे काटजू ने कितनी खूबसूरती से हर उस अलंकार का प्रयोग किया जो समाज किसी अपराधी के लिए डेवलप कर लेता है, भले ही वो कन्विक्ट ना हुआ हो, ठीक है ना। अपराधी आरोपी अंतर होता है, हम लोग सुनते आए हैं। मार्कंडे काटजू ने कहा एवरी पर्सन, ध्यान से पढ़ना, इन अलंकारों को पढ़ना, इसका हिंदी रूपांतरण नहीं करूंगा, गड़बड़ हो जाएगा। Every person however wicked, depraved, vile, degenerate, perverted, loathsome, execrable, vicious, repulsive, he may be regarded by society, has a right to be defended in a court of law and correspondingly it is the duty of the lawyer to defend him. Markandey Katju कहते हैं चाहे कितना भी घृणित व्यक्ति क्यों ना हो, नीचा काम करने वाला व्यक्ति क्यों ना हो, कितना ही, मतलब मैंने कहा ना सब कुछ उपयोग कर लिया, उसके बावजूद समाज का यह कर्तव्य है कि उस व्यक्ति के अधिकार को रिकॉग्नाइज करें कि ये जो सारे विषय हैं, ठीक है।
कि ऐसे व्यक्तियों के पास भी अधिकार है कि वो खुद को कोर्ट ऑफ लॉ में डिफेंड कर सके। और 2024 में supreme court ने इसी विषय को आगे बढ़ाते हुए 2010 का जो जजमेंट था, right to defend oneself को क्या कर दिया, fundamental right की कैटेगरी में ला दिया। और वैसे भी देखो बेटा, जो अपराधी है, आप स्पीडी ट्रायल की बात करें, आप फेयर ट्रायल की बात करें, आप फ्री लीगल एड की बात करें, जेलों में जो इनह्यूमन बारबेरस ट्रीटमेंट होता है, कैपिटल पनिशमेंट पर जल्दी निर्णय लेना, supreme court ने इन सारे विषयों को अलग अलग ओकेजन पर आर्टिकल 21 से जोड़ दिया है। तो अब से right to defend oneself भी आपको पता होना चाहिए कि आर्टिकल 21 का इंटीग्रल पार्ट है, ठीक है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में एक और fundamental right है जो डायरेक्टली इस मुद्दे से जुड़ा है, उस आर्टिकल का नाम है आर्टिकल 22। ये भी fundamental right है, आप लोग इसे सीआरपीसी में भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 22 को भी एक बार पढ़ लेते हैं इसी के साथ। आर्टिकल 22 क्या कहता है? Article 22 states no person who is arrested shall be detained in custody without being informed as soon as may be of the ground for which arrest। ठीक है, ये तो ठीक है, डीके बसु से निकल कर आया है कि हम जिसे गिरफ्तार कर रहे हैं, मतलब पुलिस जिसे गिरफ्तार करी उसे बता दो भाई किस ग्राउंड पर, क्यों छुपा के रखे हो, ठीक है, ऐसा करती है पुलिस। अब जो दूसरा पार्ट है that is relevant, जो अपना डिस्कशन चल रहा है, nor shall he be detained the right to consult and to be defended by legal practitioner of his own choice। ध्यान से समझिएगा, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, पुलिस वगैरह, ईडी, सीबीआई, व्हाटसोएवर, वो रोक नहीं सकती है उस व्यक्ति को जिसे उन्होंने गिरफ्तार किया है कि वो अपने मनपसंद लॉयर को एंगेज कर सके, उससे कंसल्ट कर सके। तो जो right to defend का मुद्दा है, जब भी आप लिखेंगे आर्टिकल 22 के साथ लिखेंगे, ठीक है। चले, और वैसे भी आर्टिकल 22 हम लोग अपने बैच में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है, इसमें बहुत सारे केस लॉज भी हैं। अब ये विषय चूंकि बार काउंसिल से जुड़ा है, तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया का जो नियम है उसका चैप्टर 2 भी आपके लिए लेकर आया हूं, जो बेसिकली प्रोफेशनल एथिक्स की बात करता है, एटिकेट्स की बात करता है। वो क्या कहता है, बार काउंसिल ऑफ इंडिया का चैप्टर 2 आपको जरूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि भाई लॉयर तो हम देखो सभी हैं, जो भी जुडिशरी वाला के चैनल पे आ रहा है वो लॉयर है, ये तो सबके लिए है, ठीक है, यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी का नियम है। क्या कहता है बार काउंसिल का ये नियम? An advocate is bound to accept any brief in the courts at a fees consistent with his standing at the bar and the nature of the case. जो शब्द इस्तेमाल हुआ है वो हुआ है he is bound to accept, मतलब आप लॉयर हो, आपके पास कोई व्यक्ति आता है, आपको देख के लग रहा है अरे ये बहुत बड़ा अपराधी है, उसके बावजूद बार काउंसिल बेटा आपसे कहता है, आपके प्रोफेशनल एथिक्स के लिए कहता है या टिकट के लिए कहता है कि सामने वाला व्यक्ति जो क्लाइंट के रूप में आपके सामने आया, यदि वो आपको अपनी फीस देने को तैयार है, मतलब नेचर ऑफ केस पर फीस वेरी करती है, हायर कोर्ट, लोअर कोर्ट, तहसील, ट्राइब्यूनल, बहुत सारी कोर्ट्स हैं, तो कह रहा है नेचर ऑफ केस से जो आपकी फीस है अगर क्लाइंट देने को तैयार है तो आप मना नहीं कर सकते, you are bound to accept the brief, ठीक है। ये प्रोफेशनल एथिक्स है, मैंने कहा ना हम लोग पढ़ते हैं एलएलबी के दौरान। फिर बार काउंसिल ऑफ इंडिया का ये नियम कहता है, however special circumstances may justify his refusal to accept a particular brief. कहता है हाँ, कुछ ऐसी स्पेशल सर्कमस्टेंसेस, विशेष परिस्थिति हो सकते हैं जहां पर एक वकील मना कर दे, लेकिन बेटा बार काउंसिल को नहीं एम्पावर्ड किया गया है कि bar council of India resolution दे देगा कि कोई वकील किसी का मुकदमा नहीं लड़ेगा, ठीक है। तो स्पेशल सर्कमस्टेंसेस कुछ हो सकते हैं, लेकिन ये विषय नहीं हो सकता। इसीलिए supreme court ने 2010 में भी कह दिया इलीगल है, 2024 में भी बार काउंसिल्स को फॉरबिड कर दिया कि आप ऐसे रिजोल्यूशन पास नहीं कर सकते, ठीक है। चलें, अब चूंकि ये सारा विषय आर्टिकल 21 से जुड़ा है और आर्टिकल 21 एक ऐसा आर्टिकल है जिसमें बहुत सारे fundamental right को ऐड कर दिया गया। प्रीलिम्स में क्या किया जाता है कि एक fundamental right आपको दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि आप बताइए किस केस लॉ के माध्यम से उसे आर्टिकल 21 में जोड़ा गया है। तो आने वाले 3 से 4 मिनट में मेरा यह प्रयास है कि एक क्विक रिवीजन जो 14-15 fundamental right आर्टिकल 21 में जोड़े गए हैं वो आपके साथ साझा करूं, शेयर करूं कि यदि प्रीलिम्स में टकरा गया क्वेश्चन तो आपको लगेगा अरे ये तो एपी सर की क्लास में हम लोगों ने 3 मिनट में पढ़ा था। तो अब मैं क्या करूंगा, जल्दी जल्दी एक एक fundamental right की चर्चा करूंगा और बस ये बताऊंगा कि supreme court ने किस केस लॉ में उसे fundamental right की रिकॉग्निशन दी, ठीक है। तो जो सबसे पहला विषय मैंने अभी आपसे इनह्यूमन ट्रीटमेंट की बात की, जो जेलों में इनह्यूमन ट्रीटमेंट होता है, गंगा जल एक मूवी आई होगी, उसमें कहा सबको पवित्र कर देंगे, 32 लोगों की आंखें फोड़ दी गई बिहार में, जेल में बंद। केस का नाम था Sunil Batra versus Delhi administration 1979। Supreme court ने कहा नहीं, इनह्यूमन ट्रीटमेंट के खिलाफ कैदियों के पास fundamental right है, ठीक है। दूसरा केस राइट टू इंफॉर्मेशन, अभी मैंने और इशरा मैम ने इलेक्टोरल बॉन्ड की आपसे चर्चा की, ठीक है, सर ने भी की। तो राइट टू इंफॉर्मेशन का मुद्दा बेटा राजनारायण के केस से जुड़ा है 1975 से। ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने इंदिरा गांधी के खिलाफ केस लड़ा था, जीत भी गए थे, ठीक है, कि राइट टू इंफॉर्मेशन आर्टिकल 19 से जुड़ा है, आर्टिकल 21 से जुड़ा है। तीसरा विषय right to livelihood, Olga Tellis. Olga Tellis का केस 1985 का है, वो जो पेमेंट ड्वेलर्स थे, ठीक है, बॉम्बे वाला केस। तो कहा गया राइट टू लाइवलीहुड भी आर्टिकल 21 के तहत fundamental right है। आप केवल केस पर ध्यान दो कि किस केस लॉ में किस राइट को फंडामेंटल की रिकॉग्निशन दी गई, ठीक है। चौथा विषय क्या है? चौथा विषय है राइट टू डिसेंट एनवायरनमेंट।
Including pollution free water and air, MC Mehta 1987। अब आप सुनील बत्रा वगैरह राजनारायण में ईयर याद करो चाहे ना करो, एमसी मेहता में करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा बेटा? एमसी मेहता के बहुत सारे केस हैं। वो ताजमहल से जुड़ा जो पॉल्यूशन का केस है वो एमसी मेहता, ओलियम गैस वो MC Mehta, Delhi sewage MC Mehta, child labour MC Mehta. तो आप अगर कोट करोगे एमसी मेहता तो एग्जामिनर सोचेगा कौन सा एमसी मेहता। तो आपको पता होना चाहिए कि राइट टू डिसेंट एनवायरनमेंट इस देश के लोगों के पास fundamental right के रूप में है। It is because of MC Mehta जो 1987 का केस है, ठीक है। एमसी मेहता भी हम लोग पढ़ेंगे अपने बैचेस में, मैंने पढ़ाया भी है यूपीएससी के बच्चों को बहुत बार। राइट टू शेल्टर जो लाइवलीहुड का ही विषय था उसमें शेल्टर भी जुड़ा है, Olga Tellis 1985। Right to free education up to 14 year, जब हम लोग आर्टिकल 30 की चर्चा करेंगे तब भी उन्नी कृष्णन पढ़ेंगे, 1993 का supreme court का ही जजमेंट है। Right against bonded labour, Neerja Chaudhary versus state of Madhya Pradesh. Right to travel abroad, Maneka Gandhi, और अभी भी supreme court हाई कोर्ट ने बॉम्बे हाई कोर्ट का भी एक जजमेंट है, लेकिन लीडिंग लेटेस्ट के रूप में, लेटेस्ट तो नहीं कहेंगे, लीडिंग केस के रूप में आप मेनका गांधी को रिकॉग्नाइज करो, उसी बात को आगे बढ़ाया गया है, ठीक है, कि राइट टू ट्रेवल अब्रोड भी हमारा क्या है, fundamental right है। उसके बाद ये जो ह्यूमन डिग्निटी का विषय है कि केवल जीवन नहीं जीना, सम्मान के साथ जीना है, ये बहुत सारे जजमेंट हैं, जैसे नवतेज जौहर का जजमेंट 2018 का है, पुट्टू स्वामी का जजमेंट 2017 का है। जो सबसे पहले ये बात कही गई थी वो फ्रांसिस कॉरेली में की गई थी 1981 में। तो इन सारे जजमेंट में कहा गया कि ह्यूमन डिग्निटी भी आर्टिकल 21 का पार्ट है, ठीक है। चलो उसके बाद राइट अगेंस्ट कस्टोडियल हैरेसमेंट, ठीक है। अब जो मैं आपको पढ़ने वाला हूं जो केस महबूब बच्चा का, आप एक बार पढ़िए उसमें क्या कहा गया। In the case of Mehboob Bacha versus state, it was held that any form of grotesque and inhuman treatment during an investigation, interrogation or any other state would be violation of Article 21. अब ये जो थर्ड डिग्री सेकंड डिग्री का कॉन्सेप्ट है, खाना ना देना, पानी ना देना, टॉर्चर करना, जेलों में सेक्सुअल अब्यूज जो है, कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल 21 का वॉयलेशन है भाई, ठीक है। तो जो केस है वो है महबूब बचा वर्सेस स्टेट। मैंने आपसे फेयर ट्रायल की बात की, आपको दो केस हमेशा याद रखना है। एक केस का नाम है Rati Ram versus state of Madhya Pradesh, ठीक है। दूसरे केस का नाम है Zahira Habibullah Sheikh versus state of Gujarat, ठीक है, 2006 का जजमेंट है। इसी जजमेंट को आप सेक्शन 311 में भी पढ़ेंगे, इसके बगैर सेक्शन 311 सीआरपीसी का अधूरा है, ठीक। तो ये फेयर ट्रायल से जुड़ा है। Right of prisoners to have necessities of life, Upendra Baxi साहब दिल्ली विश्वविद्यालय से जुड़े रहे, इंडियन लॉ इंस्टीट्यूट से जुड़े हैं, उनकी रिट पिटीशन थी, उसमें बेटा ये विषय आर्टिकल 21 से जोड़ा गया। Right against public hanging, attorney general of India versus Lakshma Devi. आप कहेंगे सर आप तो भागते जा रहे हैं, मैं केवल आपको रेफरेंस दे रहा हूं कि आपको ध्यान रहे, बाकी ये सारे विषय अपन आर्टिकल 21 में बड़े विस्तार पूर्वक पढ़ने वाले हैं, ठीक है।
तो राइट टू स्लीप रामलीला मैदान केस, ठीक है, 2011 रामदेव बाबा से जुड़ा जो इंसिडेंट है। Right to privacy KS Puttaswamy versus Union of India, 9 जजेस का बेंच है, 9 जजेस बेंच थी supreme court की, जहां पर राइट टू प्रिवेसी को बेटा fundamental right माना गया, ठीक। तो चलिए, ये मैंने 15-16 अधिकार बड़ी तेजी से आपको बता दिए किस केस लॉ से जुड़े हुए हैं। अब मैं अपने डिस्कशन के बिल्कुल अंतिम पार्ट में हूं, जहां सीआरपीसी की धारा 41D आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। बेसिकली ये 41D हमारे सीआरपीसी का हिस्सा नहीं था, तो एक बड़ा महत्वपूर्ण जजमेंट है, वो आप जरूर पढ़ेंगे, जोगिंदर कुमार के साथ डीके बसु का जो जजमेंट है, वो जजमेंट आया 1997 में, ठीक है। जस्टिस एएस आनंद जज साहब थे, उन्होंने लंबी चौड़ी गाइडलाइंस दी और उसी की वजह से बेटा 10-11 सालों के बाद 41D add हुआ। तो आप डीके बसु का ध्यान में रखें और 41D को मेरे साथ पढ़ें। 41D was inserted in CrPC which provided, पहले नहीं था, बाद में जोड़ा गया, डीके बसु की वजह से जोड़ा गया। तो क्या प्रोवाइड करता है? When any person is arrested and interrogated by police, he shall be entitled to meet an advocate of his choice during interrogation, though not throughout interrogation. कहा कि जरूरी नहीं है कि पूरी जो इंटरोगेशन हो रही है आपके बगल में एक वकील बैठा रहे, लेकिन वकील तो चाहिए। ऐसे 41D की यहां बहुत जरूरत नहीं थी, लेकिन मैंने कहा कि जब पढ़ रहे हैं तो ऐसे तरीके से पढ़ें कि उससे जुड़ा जो सारा कॉन्सेप्ट है, अगल बगल सीआरपीसी वगैरह, कॉन्स्टिट्यूशन, बार काउंसिल, उन सब का भी रिव्यू कर लेते हैं। और यही असली पढ़ाई का तरीका होता है, जहां आप किसी भी टॉपिक को आइसोलेशन में नहीं पढ़ रहे हैं। तो बेसिकली 41D जो बेटा सीआरपीसी में जुड़ा हुआ है, वो भी right to defend oneself का मुद्दा है, और right to defend oneself supreme court ने कह दिया कि वो एक fundamental right है। तो मैं चाहूंगा कि आप अपने आंसर राइटिंग में कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से इस मुद्दे को लिखें, ठीक है। तो हम लोगों ने कितना 24 मिनट में, 15 मिनट का टारगेट था, कोई बात नहीं, 24 मिनट में हम लोगों ने एक बड़े महत्वपूर्ण विषय को समझने की कोशिश की जो सीआरपीसी से जुड़ी है, कॉन्स्टिट्यूशन से जुड़ी है और supreme court का जो लेटेस्ट जजमेंट का फिनोमिना है उससे जुड़ी है। मैं कोशिश करूंगा आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा, और मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दिया करो कि सर नहीं आया समझ में, सर आ गया, बहुत अच्छा पढ़ा है। इससे एजुकेटर को भी मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो मैं आप सभी का इंतजार करूंगा आपके कमेंट के माध्यम से। कॉन्सेप्ट सीरीज चल रही है, लेटेस्ट जजमेंट चल रहे हैं, कॉन्सेप्ट टॉक चल रही है। 22 तारीख से बहुप्रतीक्षित बैच नीति फाउंडेशनल बैच भी लाइव हो जाएगा। मैं आशा करूंगा आप सभी खुद को एनरोल करके आने वाले 15 महीने हमें देने को तैयार हो चुके हैं, ठीक है। Thank you so much everyone, मिलते हैं अगले क्लास में।